Kanpur लोकसभा चुनाव के प्रचार में प्रधानमंत्री मोदी के रोड शो के बाद अब एंट्री हुई भोजपुरी अभिनेत्री Akshara Singh और मोनालिसा की। दरअसल भाजपा प्रत्याशी रमेश अवस्थी के समर्थन में प्रचार करने मशहूर भोजपुरी अभिनेत्री Akshara Singh और मोनालिसा Kanpur पहुंची। इस दौरान रिकॉर्ड संख्या में लोग पहुंचे। रोड शो में भीड़ ने बीजेपी प्रत्याशी रमेश अवस्थी के समर्थन में जमकर नारे लगाए। भीड़ से मोदी योगी जिंदाबाद के नारे लग रहे थे। दोनों अभिनेत्रियां हाथ में कमल फूल का निशान पकड़े लोगों का अभिवादन स्वीकार कर रही थी। रोड शो के दौरान Kanpur की सड़कों पर लोगों का हुजूम नजर आया। Akshara Singh की एक झलक देखने के लिए युवाओं में उत्साह दिखा। काली मठिया चौराहे पर सैकड़ों लोगों ने पुष्पवर्षा कर प्रसिद्ध लोक गायिका Akshara Singh और मोनालिसा का भव्य स्वागत किया। मोनालिसा को देखने के लिए युवाओं के साथ साथ महिलाओं में भी उत्सुकता दिखाई दे रही थी। Akshara Singh और मोनालिसा ने अपने हाथों में भाजपा का चुनाव चिन्ह कमल का फूल लेकर चल रही थी। उन्होंने काली देवी मंदिर के सामने मां काली का हाथ जोड़कर नतमस्तक होकर आशीर्वाद लिया। रोड शो गल्ला मंडी, चंदेल चौराहा, विजयनगर, डबल पुलिया, गोपाला चौराहा, छठ पूजा स्थल, नमक फैक्ट्री चौराहा, काकादेव, एकता चौराहा, रावतपुर बाजार, रामलला मंदिर, पाथा माई मंदिर से होते हुए मसवानपुर सराय पहुंचा। इससे पहले पत्रकारों से बातचीत करते हुए अक्षरा और मोनालिसा ने कहा कि पिछले 10 सालों में बहुत अच्छे काम हुए हैं। मोदी योगी सरकार ने महिलाओं की सुरक्षा को लेकर कई कदम उठाए गए हैं। बीजेपी सरकार आने के बाद काफी परिवर्तन आया है। एक सवाल के जवाब में मोनालिसा ने कहा कि उनका परिवार पहले से ही बीजेपी के साथ जुड़ा है। उन्होंने लोगों से रमेश अवस्थी को भारी मतों से जिताने की अपील की और बोली कि रमेश अवस्थी Kanpur के लिए अच्छा करेंगे। अभिनेत्री Akshara Singh ने कहा कि मैं आज बहुत खुश हूं। Kanpur शहर सिर्फ शहर ही नहीं बल्कि अपने आप में एक प्यार है और जो भी यहां आता है वह इस प्यार का मुरीद हो जाता है। उन्होंने कहा कि रोड शो के माध्यम में यहां के लोगों से बीजेपी प्रत्याशी और अपने भाई रमेश अवस्थी के लिए ज्यादा से ज्यादा वोट करने की अपील कर रही हूं। उन्होंने कहा कि मुझे पूरा यकीन है कि भाजपा प्रत्याशी रमेश अवस्थी जनता के हित में काफी अच्छे से काम करेंगे। इसके साथ ही भाजपा की कई ऐसी नीतियां भी हैं जिनके कारण जनता भाजपा पर अपना भरोसा जाता रही है और उससे पसंद भी कर रही है। मैं खुद भी काफी समय से बीजेपी से जुड़ी रही हूं।
Akshara Singh ने कहा कि मैं खुद एक महिला होकर भाजपा की नीतियों से काफी ज्यादा प्रभावित हूं और मैं इस सरकार में खुद को भी काफी ज्यादा सुरक्षित महसूस करती हूं। उन्होंने कहा कि अब की बार 400 के पार का नारा जमकर चल रहा है और जनता भी इस नारे को काफी ज्यादा पसंद कर रही है। इस बार फिर से कमल का फूल खिलने जा रहा है और अपार बहुमत से दिल्ली में मोदी जी की सरकार बनने जा रही है। उन्होंने कहा कि अयोध्या में 500 वर्षों के बाद अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का निमंत्रण ठुकराने वाले सनातन संस्कृति को अपमानित करने वाले विपक्षी पार्टी के नेताओं की जमानत जब्त करानी है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।